हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, उत्तरी बिहार में अगले चार दिनों तक आंधी पानी व ठनका के आसार, पाँच डिग्री तक कम हुआ तापमान। जी हां, उत्तरी बिहार में अगले चार दिन यानी छह मई तक आंधी पानी के आसार बने हुए हैं। कई जगहों पर ठनका गिरने की भी आशंका है। प्रदेश में उच्चतम और न्यूनतम तापमान सामान्य से नीचे है। पूरे प्रदेश में उच्चतम तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया है। आईएमडी ने प्रदेश में चालीस से साठ किलोमीटर प्रति घंटे तक पुरवैया बहने का पूर्वानुमान भी जारी किया गया है। हल्की बूंदाबांदी तथा कुछ स्थानों पर मध्यम वर्षा की संभावनाओं को देखते हुए कृषि कार्य में सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। गेहूं, अरहर, मक्का की कटनी तथा सुखाने का काम सावधानी पूर्वक करने की सलाह है। कटे हुए गेहूं की दौनी करने के सुरक्षित स्थान पर भंडारित करने का भी कहा गया है। अगली बड़ी खबर, पूरे बिहार में मौसम ने ली करवट, बहत्तर घंटे के लिए येलो अलर्ट जारी। जी हां, बिहार में गर्मी का पारा इतना बढ़ गया था कि यह लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे। वहीं अब बिहार का मौसम में काफी तेज बदलाव देखा जा रहा है। कई राज्य में बादल और कहीं बारिश हो रही है। मौसम को देखते हुए उत्तर बिहार के नौ जिलों में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सुपौल, अररिया, पूर्णिया, शिवहर, सीतामढ़ी, मधुबनी और किशनगंज में बिजली के साथ ओले भी गिर सकते हैं। मौसम विभाग ने अगले बहत्तर घंटे तक बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। बड़ी खबर, मुंगेर में छात्र को मिला 108 प्रतिशत मार्क्स। विद्यालय ने बीए पार्ट थ्री के स्टूडेंट को दिए 100 के बदले 555 अंक। जी हां, मुंगेर विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग की घोर लापरवाही सामने आई है। स्नातक पार्ट थ्री के बीए के रिजल्ट में एक छात्र को 100 के बदले 555 अंक मिले, यानी कुल अंक प्रतिशत में 108.5 हो गया है। शनिवार को ही मुंगेर विश्वविद्यालय की ओर से दो हज़ार अठारह इक्कीस स्नातक पार्ट थ्री के बीए का रिजल्ट जारी किया गया था। दरअसल विश्वविद्यालय की ओर से स्नातक पार्ट थ्री के कला संकाय का रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अपलोड कर दिया गया है। इस रिजल्ट में केकेएम कॉलेज जमुई के इतिहास ऑनर्स के एक छात्र दिलीप कुमार शाह को उसके पार्ट थ्री के पेपर पाँच विषय में कुल सौ अंकों में पाँच सौ पचपन अंक दे दिया गया है। इस वजह से उसका कुल अंक भी ग्यारह सौ तीस हो चुका है। सबसे आश्चर्य की बात है कि उसे एक सौ आठ दशमलव पाँच प्रतिशत प्राप्त हुए हैं। विश्वविद्यालय के स्नातक पार्ट थ्री छात्र दिलीप कुमार शाह ने जब रिजल्ट देखा तो हैरान रह गया। स्नातक के तीनों पार्ट को मिलाकर कुल आठ सौ की जगह आठ सौ अड़सठ अंक मिले थे। वहीं इस मामले में परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर रामशीष पूर्वे ने बताया कि यह गलती हुई है, इसे ठीक कर लिया जाएगा। वहीं प्रति कुलपति ने कहा कि अंतिम वर्ष होने के बाद इस प्रकार की गलती होना चिंताजनक है।
अगली बड़ी खबर, टिकट चेकिंग अभियान के ज़रिए वसूली का रिकॉर्ड। सोनपुर रेल मंडल ने साढ़े चार करोड़ की वसूली का बनाया रिकॉर्ड, सिर्फ़ अप्रैल महीने में हुई इतनी वसूली। जी हाँ, बिना टिकट व नियम विरुद्ध रेल यात्रा करने वाले यात्रियों को हतोत्साहित करने के मद्देनजर सोनपुर मंडल के क्षेत्राधिकार में मंडल रेल प्रबंधक श्री नीलमणि व वरिष्ठ मंडल वाणिज्यिक प्रबंधक श्री प्रसन्न कल्याण के मार्गदर्शन में सघन टिकट चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। परिणाम स्वरूप सोनपुर मंडल द्वारा केवल अप्रैल के महीने में टिकट चेकिंग से प्राप्त राजस्व का नया कीर्तिमान स्थापित किया गया है। मंडल के सभी रेलखंडों पर चलने वाले मेल एक्सप्रेस एवं सवारी गाड़ियों तथा प्लेटफॉर्म पर सघन एवं औचक टिकट चेकिंग पर बिना उचित यात्रा प्राधिकार पाए गए यात्रियों से निर्धारित राशि ली गई है। इस विशेष जाँच अभियान के दौरान पूरे माह में अठहत्तर हज़ार यात्रियों को बिना उचित यात्रा प्राधिकार पाए पाए गए हैं, जिनसे लगभग चार करोड़ पचास लाख रुपए का रिकॉर्ड राजस्व के रूप में प्राप्त हुआ है, जो कि अब तक का किसी भी वर्ष के अप्रैल माह का सर्वाधिक राजस्व है। बड़ी खबर, प्रशांत किशोर की नई पारी, पीके अपना पार्टी बनाएँगे, बोले जनता के बीच जाने का वक्त आ गया है, शुरुआत बिहार से। जी हाँ, पहले भाजपा, फिर कांग्रेस और फिर जेडीयू समेत अलग अलग राजनीतिक पार्टियों के चुनावी रणनीतिकार रह चुके प्रशांत किशोर अब दूसरे के लिए रणनीति नहीं बनाएँगे। पीके अब अपनी पार्टी के लिए ही स्ट्रेटजी तैयार करेंगे। पीके ने इस तरह इशारा कर दिया है। उन्होंने सोमवार को ट्वीट करके कहा है कि जनता के बीच जाने का समय आ गया है, इसकी शुरुआत बिहार से होगी। आपको बता दें कि पीके की नई पार्टी कब तक लॉन्च होगी अभी इसका खुलासा नहीं हुआ, लेकिन प्रशांत किशोर जल्द ही एक साथ पूरे देश में पार्टी लॉन्च करेंगे। खास बात यह है कि पीके अभी पटना में ही है। ऐसा माना जा रहा है कि वे अपने लिए रणनीति तैयार कर रहे हैं। बड़ी खबर, पटना से गुवाहाटी के बीच फ्लाई बिग एयरलाइंस की नई विमान सेवा शुरू, वाटर सैल्यूट देकर यात्रियों का किया गया स्वागत। जी हां, देश के सबसे नई विमानन कंपनी फ्लाई बिग ने पटना गुवाहाटी पटना रूट पर नई विमान सेवा शुरू की है। रविवार से इस विमान सेवा की विधिवत शुरुआत की गई है। इस मौके पर पटना एयरपोर्ट पर नई फ्लाइट से गुवाहाटी से पटना आने वाले यात्रियों का स्वागत वाटर सैल्यूट देकर किया गया। फ्लाई बिग की यह विमान सेवा प्रतिदिन सुबह आठ बजकर बीस मिनट में गुवाहाटी से पटना एयरपोर्ट पहुंचेगी और यहां से आठ बजकर चालीस मिनट में वापस गुवाहाटी के लिए उड़ान भरेगी। यह विमान सेवा हर दिन उपलब्ध होगी। पटना के 100 करोड़ की लागत से बना देश का साठवां इस्कॉन मंदिर मंगलवार यानी आज होगा इसका उद्घाटन। जी हां, सूबे के सबसे बड़ा श्री राधा बांके बिहारी इस्कॉन मंदिर 12 साल में बनकर तैयार हुआ है। बुद्ध मार्ग स्थित यह मंदिर देश का साठवां मंदिर है। लगभग 100 करोड़ रुपए की लागत से बने इस मंदिर के लिए वर्ष 2004 में मंदिर के लिए जमीन लिया गया था। नक्शा पास होने के बाद 2010 में मंदिर का निर्माण काम शुरू हुआ था। तीन मंजिला इस मंदिर में चौरासी कमरे और चौरासी पिलर बनाए गए हैं। मंगलवार यानी आज श्री राधा बांके बिहारी और वैदिक संस्कार केंद्र के नाम से इस मंदिर का उद्घाटन किया जाएगा। इस मंदिर को आस्था के सबसे बड़े केंद्र के रूप में स्थापित किया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, बिहार डीएलएड के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ी, अब पाँच मई तक कर सकेंगे आवेदन। जी हाँ, बिहार स्कूल परीक्षा बोर्ड ने बिहार डीएलएड के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं आवेदन फीस जमा करने की आखिरी तिथि को अब बढ़ा दिया है। पहले आवेदन और आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि दो मई 2022 थी, जिसे बढ़ाकर अब पाँच मई 2022 कर दिया गया है, जिससे रजिस्ट्रेशन के साथ आवेदन शुल्क जमा करने के लिए अभ्यर्थियों को अब और वक्त मिल गया है। वहीं ऑनलाइन भरे गए रजिस्ट्रेशन फॉर्म के आधार पर समिति द्वारा जारी डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड में किसी भी प्रकार की त्रुटि का सुधार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर 6 मई तक किया जा सकता है। अगली बड़ी खबर, पटना यूनिवर्सिटी में पढ़ने के प्रति छात्रों में दिखा क्रेज, नामांकन के पहले दिन ही 700 रजिस्ट्रेशन। पटना विश्वविद्यालय में सत्र 2022-23 में प्रवेश के लिए होने वाले एंट्रेंस टेस्ट के लिए सोमवार से ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया आरंभ हो गई है। पहले दिन ही 700 अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया है। पटना विश्वविद्यालय की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर एंट्रेंस टेस्ट के लिए आवेदन किया जा सकता है। छात्र कल्याण डीन प्रोफेसर अनिल कुमार ने बताया कि अभी छात्र से व्यावसायिक व नियमित कोर्स के लिए अलग अलग आवेदन लिए जा रहे हैं। नियमित व व्यावसायिक पाठ्यक्रम के लिए अलग अलग प्रवेश परीक्षाएं ली जाएगी। परीक्षा में सफल होने के बाद ही अभ्यर्थियों को विषय व कॉलेज चयन का मौका दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, तेल कंपनियों ने जारी किए पेट्रोल डीजल के नए दाम, जाने अपने शहर में तेल का भाव। जी हाँ, भारतीय पेट्रोलियम कंपनियों ने पेट्रोल डीजल के नए रेट जारी कर दिया है। तेल कंपनियों ने कल यानी सोमवार दो मई को भी पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कोई उलटफेर नहीं किया है। राहत की बात है कि सोमवार को भी ईंधन की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया गया है। आपको बता दें कि औरंगाबाद में पेट्रोल एक सौ सतहत्तर दशमलव तिहत्तर रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ दो दशमलव सैंतालीस रुपये प्रति लीटर दर्ज किया गया है। वहीं बेगूसराय में पेट्रोल एक सौ सोलह दशमलव जीरो चार और डीजल एक सौ दशमलव सतासी रुपये प्रति लीटर, भागलपुर में पेट्रोल एक सौ सत्रह दशमलव जीरो एक और डीजल एक सौ एक दशमलव फाइव एट रुपये प्रति लीटर, दरभंगा में पेट्रोल एक सौ सोलह दशमलव अस्सी रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव अंठावन रुपये प्रति लीटर, गया में पेट्रोल एक सौ सत्रह दशमलव चार रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव तिरासी रुपये प्रति लीटर दर्ज किया गया है। वहीं मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सोलह दशमलव छियानवे प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव तिहत्तर रुपये प्रति लीटर, पटना में पेट्रोल एक सौ सत्रह दशमलव ग्यारह रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव उन्यासी रुपये प्रति लीटर दर्ज किया गया है। वहीं समस्तीपुर में पेट्रोल एक सौ सोलह दशमलव चालीस रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव चौबीस रुपये प्रति लीटर दर्ज किया गया है। वहीं वैशाली में पेट्रोल एक सौ सोलह दशमलव बावन रुपये प्रति लीटर और डीजल एक सौ एक दशमलव बत्तीस रुपये प्रति लीटर दर्ज किया गया है। खबर, बिहार बोर्ड लेगा 60 लाख छात्रों का फिंगरप्रिंट, स्कूलों में लगेगी बायोमेट्रिक मशीन, अब परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे मुन्ना भाई। जी हाँ, राज्य के 60 लाख से अधिक विद्यार्थियों का बिहार बोर्ड फिंगरप्रिंट लेगा। नौवीं से बारहवीं तक के छात्र और छात्राओं का फिंगरप्रिंट लिया जाएगा। यह बातें बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने कही है। मीडिया से बातचीत के दौरान आनंद किशोर ने बताया कि नौवीं और ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भरवाने के समय और मैट्रिक और इंटर परीक्षा फॉर्म भरवाते समय फिंगरप्रिंट लिया जाएगा। इसके लिए राज्य भर के सभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में बायोमेट्रिक मशीनें लगेगी। उन्होंने आगे कहा कि मैट्रिक और इंटर परीक्षा में आप भी मुन्ना भाई पकड़े जाते हैं, इसका हमें नामो निशान मिटाना है। परीक्षा प्रणाली को इतना मजबूत कर दिया जाएगा कि फर्जी छात्र परीक्षा में शामिल ही नहीं हो पाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में बिजली चोरी को रोकने के लिए बिहार सरकार का बड़ा कदम, एसटीएफ करेगी जांच। जी हां, सरकार ने बिहार में बिजली चोरी रोकने के लिए विशेष तैयारी की है। ऊर्जा विभाग एक विशेष रणनीति भी तैयार कर रही है। इसके लिए विभाग में एसटीएफ का एक ग्रुप बनाया गया है। इस गठन की तैयारी राज्य के बीस सर्किल में किया जाएगा। यह टीम उस इलाके पर धावा बोलेगी जहां से बिजली चोरी की ज्यादा शिकायतें पाई जाएगी। ऊर्जा विभाग के मुताबिक बिजली कंपनी ने 2020-21 में सत्रह हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ की बिजली की खरीदारी की है। इसमें से पच्चीस फीसदी यानी कि तियालीस सौ पंचानवे करोड़ रुपए की बिजली चोरी की गई है। बिजली कंपनी के अनुसार उपभोक्ताओं की संख्या एक करोड़ सत्तर लाख तक है। अगली बड़ी खबर, लोगों को महंगाई का एक और झटका, जानिए कितने रुपए महंगा हुआ एलपीजी सिलेंडर। जी हाँ, पहले से ही महंगाई की मार झेल रहे लोगों को मई महीने के पहले दिन महंगाई का एक और झटका लगा है। तेल कंपनियों ने कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम में एक सौ दो दशमलव पचास रुपये का इजाफा कर दिया है। हालांकि राहत की बात है कि घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। इससे पहले एक अप्रैल को भी एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में बढ़ोतरी की गई थी। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के आठ हजार सड़सठ पंचायत भवनों में गार्ड व सफाई कर्मियों की होगी भर्ती। जी हां, पंचायत सरकार भवनों में सफाई कर्मी और गार्ड की तैनाती की जाएगी ताकि भवन और उनमें रखे वस्तु आदि की रक्षा हो सके। साथ ही भवन की साफ सफाई नियमित रूप से होती रहे, इसको लेकर पंचायती राज विभाग प्रस्ताव तैयार कर रहा है। आपको बता दें कि संविदा पर इनकी नियुक्ति की जाएगी। आपके अनुसार बिहार में बिजली चोरी रोकने के लिए बिहार सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि अन्य राज्यों की तुलना में बिहार में पेट्रोल और डीजल का दाम अधिक है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।